मैं आज की पहली गोशना करने जा रहा हूँ और वो है 59 मिनिट लोन पोर्टल का देश में आपी लॉंच करना है एक लाख रुपिये तक का रण मिलेगा जी हाँ दूसरो अपलोग सईसुने केंद्र सरकार द्वारा पूरे भारत के अंदरगत एक ऐसा स्कीम को लॉंच कर दिया गया है जिससे पूरे भारत के अंदरगत जितने भी गरीब है, मजदूर है, बेरोजकार है उन सभी लोगों के लिए दूस्तो एक नया स्कीम लाज कर दिया गया है पूरे एक लाग से लेकर पूरे दस लाग तक लोन दिया जा रहा है और यहाँ पर अपलोग लाई पूरूप देख सकते हैं मैंने इसी वेबसाइट से दूस्तो लोन एपलाई किया था पूरे एक लाग का और मेरा दूस्तो लोन एप्रूबेल हो चुका है मेरा बैंक एकाउन पर लोन केडिट भी हो चुका है यहाँ पर अप लोग लाई पूरूप देख सकते हैं क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को complete details में बताऊंगा और दूस्तो इस scheme के तहत एक बड़ी खासियत है जिसमें दूस्तो आपको सिर्फ आधार कार्ड और फ्रें कार्ड के basic पर पूरे एक लाग तक लोन दिया जागा जिसमें बीना किसी guarantee बीना बयाज इसमें दूस्तो आप लोग को subsidy भी दिया जागा पूरे दूस्तो 25 से 35% का subsidy भी दिया जागा तो दूस्तो अगर आप लोग इस website में पहले अगर apply किये हैं तो दूस्तो इसमें आप लोग का कुछ information गलत भरने के कारण इसका दूस्तो आपका form को reset कर दिया गया है तो आज की इस वीडियो में मैं जब लोग को सभी information बताऊंगा जैसे दूस्तो आप लोग किस परकार से complete information भर सकते हैं और आप लोग live proof देख सकते हैं कि कैसे कैसे आप लोग को apply करना है और किस परकार से आप लोग को आपने bank account पर पेसा receive होगा complete details में बताऊंगा तो इसके लिए आप लोग को इस वीडियो को शुरू से लेकर अन तक देखना है तब ही जाकर आप लोग को complete details पता चलेगा और दूस्तो इससे पहले आप से एक छोटी सी request है अगर आप मेरे चैनल में पहली बारे चैनल को subscribe कर ले और इस वीडियो को आप लाइक करें चली दूस्तो शुरू करते हैं loan को apply करने के लिए आप लोग को इस website पर आना होगा इस website का link आपको वीडियो के description पर मिल जागा वहाँ से दूस्तो आप click करके आप इस website पर आजें इस website पर आने के बाद यहाँ पर आप लोग सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पर दूस्तो आप लोग को 15 skim देखने के मिलेगा साथ loan category देखने के मिलेगा और यहाँ पर आप लोग को 200 से plus यहाँ पर platform देखने को मिल जागा यहाँ पर आप लोग दूस्तो बिजनेस loan को apply करना जाते हैं तो इसके लिए आप लोग को थोड़ा सा नीचे आना है नीचे आने के बाद यहाँ पर आप लोग को एक option मिलेगा बिजनेस activity loan यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चेक eligibility दूस्तो अगर आप लोग इस website में पेले भी अगर loan apply किये हैं तो आप लोग का दूस्तो कुछ information गलत है इसी कारण से दूस्तो आपका form को reject कर दिया जा है इस option पर किलिक करने के बाद कुछ इस परकार का interface निकल कर आ जाएगा सबसे पिले तो यहाँ पर आप लोग को एक option दिखने को मिलेगा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आपको चार option मिलेगा तो दूस्तो यहाँ पर आप लोग को आदार बिजनेस लोन के उपर ही आप लोग को किलिक करना है इस option पर किलिक करना है इस option पर किलिक करने के बाद यहाँ पर बोल रहा है कि आपका new business है या दूस्तो पुराना business है अगर दोस्तो आपका new business है फिर भी आप लोग loan ले सकते हैं आपका पुराना business है फिर भी आप लोग loan ले सकते हैं तो दोस्तो मेरा नया business है तो दोस्तो यहाँ पर new के उपर हम click कर लेते हैं इसके बाद दोस्तो बोल रहा है कि आप 8 pass है या दोस्तो 8 fail है तो दोस्तो अगर यहां पर बोल रहा है कि EDP training, जो कि दूस्तो अगर आप EDP training किये हैं तो यहां पर आप लोग को yes करना है, बना यहां पर आप लोग को no कर देना है, इसके बाद दूस्तो नेचुरल बिजनेस का type पूछ रहा है, जिसमें यहां पर आप लोग को manufacturing को ही select करना है, इसके बाद email जो भी है यहाँ पर आप लोग लोन ले सकते हैं तो आप लोग को आपने हिसाब से select कर लेना है इसके बाद दूस्तों short sale category पुछ रहा है जिसमें दूस्तों आप general से आते हैं या दूस्तों OBC से आते हैं यहाँ पर आप लोग को select कर लेना है तो दोस्तो मैं यहाँ पर OBC को select कर लेता हूँ इसके बाद दोस्तो यहाँ पर बोल रहा है कि आपका physical कुछ भी problem है फिर भी दोस्तो यहाँ से अप लोग लोन ले सकते हैं तो दोस्तो अगर आपका physical problem है तो यहाँ पर अप लोग yes कर सकते हैं बरना यहाँ पर अप लोग नो कर सकते हैं, इसके बाद दूस्तों यहाँ पर कुछ state का नाम दिया गया है, अगर दूस्तों आप इन state से आते हैं, तो यहाँ पर अप लोग को yes करना है, बरना यहाँ पर अप लोग को no करना है, इसके बाद दूस्तों यहाँ पर बोल रहा है क यहाँ पर आप लोग को इंड जूबल को सिलेट कर लेना है, इसके बाद दूस्तों यहाँ पर बोल रहा है कि आपका पोर्जेक्ट का कष्ट कितना है, मतलब दूस्तों आप जो भी बिजनेस करना चाहते हैं, बिजनेस का दूस्तों आप लोग का दूस्तों पोर्जेक्ट कि लेता हूँ तीन लाग इंटर करने के बाद नीचे यहाँ पर बोल रहा है कि आपके पास कितना बजट है मतलब दूस्तो आप जो भी बीजनेस को स्टार्ट करना जाते हैं उसमें तो आपके पास भी दूस्तो कुछ बजट होना चाहिए तभी जाकर आप लोग को लोन दिया जाएगा कुमपनी तो दूस्तो यहाँ पर आप लोग को आपना बजट को भी इंटर करना है तो दूस्तो मेरा बजट यहाँ पर दो लाग है तो दूस्तो मैं यहाँ पर दो लाग आपलोग को देखने को मिलेगा, इस loan के तहरे दूस्तों आप लोग को subsidy भी दिया जाएगा, यहाँ पर अपलोग देख सकते हैं, पूरे दूस्तों मेरा एक लाग का loan एपलाई हो चुका है, जिसमें दूस्तों हमको 75,000 का subsidy भी दिया जाला है, तो दूस्तो मुझे यहाँ पर ज्यादा सबसिटी मील चुका है 75,000 का सबसिटी मील चुका है EMI यहाँ पर अप लोग देख सकते हैं 110 रुपया और यहाँ पर अप लोग देख सकते हैं 15 साल में इसे हमको repayment करना है तो दूस्तो इसे apply करने के लिए login to apply की उपर अप लोग को क अप लोग को इस जाएगा OTP को यहाँ पर अप लोग को इंटर कर लेना है OTP इंटर करते ही दूस्तो कूछ इस परकार का इंटरफेस निकल कर आ यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पोर्षीट का एक option मिलेगा पोर्षीट के उपर आप लोग को किलिक करना है यहाँ पर दूस्तों आप जितने भी details इंटर के हैं सबी details यहाँ पर आचुका है जो कि दूस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपका सबी details यहाँ पर आ चुका है इसके बद दूस्तों आप लोग को यहाँ पर देख सकते हैं। तो दूस्तों अगर आप लोग फर्स्ट टेम लो लेना चाते हैं तो यहाँ हपर अप लोग देख सकते हैं। new unit अपब लोग को यहाँ पर apply का option मिलेगा apply के ऊपर klick करना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक form निकल कर आ जाएगा इस form को आप लोग को पूरा फिलब करनाहे और आप लोग को 100% loan मिल जाएगा इस form को फिलब करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सबसे पहले आधार नमबर यहाँ पर आप लोग को अपना आधार नमबर इंटर करना है EID जो कि दूस्तों इसे आप लोग को छोड़ देना है जो कि दूस्तों आपके आधार कार्ट जो भी बनाए थे उसमें एक परची मिला था उसमें दूस्तों EID नंबर था उसमें दूस्तों 24 डिजिट का EID नंबर था उसे दूस्तों यहाँ पर आप लोग इंटर भी कर सकते इसे आप दोस्तो छोड़ भी सकते हैं इसके बाद दोस्तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आविदक का नाम यहाँ पर दोस्तो अपना नाम इंटर करना है इससे पहले सिलेट को उपर किलिक करना है सिरी सिरी मती कुमार जो भी आप लगाते हैं यहाँ पर आप लोग को स करना है यहाँ पर अपना डिश्टी को सिलेट कर लेना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना डिश्टी को सिलेट कर लेना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना डिश्टी को सिलेट कर लेना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना डेट आप बार्थ इंटर करन इसके बाद दूस्तों नीचे आप लोग को आना है नीचे यहाँ पर qualification दिया गया है यहाँ पर आप लोग को अपना qualification को select कर लेना है इससे पहले यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं special category इसमें आप लोग को not applicate को ही select कर लेना है अगर दूस्तों आपका physical कुछ भी problem नहीं है त और इसके बाद दूस्तों यहाँ पर आप लोग का दूस्तों education को select कर लेना है education में दूस्तों यहाँ पर आप लोग गेजूसें पोस्ट गेजूसें यहाँ पर 12 पास 10 पास यहाँ पर जो भी है यहाँ पर आप लोग को select कर लेना है इसके बाद दूस्तों आप लोग को नी है mobile number इंटर करने के बाद नीचे यहाँ पर अपना email ID को इंटर करना है यहाँ पर दूस्तो अपना pain card number भी इंटर करना है तब भी जाकर आप लोग को loan मिलेगा यहाँ पर अपना pain card number इंटर करना है इसके बाद दूस्तो यहाँ पर को location को select करना है इसके बाद दूस्तो purpose address जो कि दूस्तो यहाँ पर आप लोग को purpose address select करना है मतलब दूस्तो आप जीस जगा पर रहते हैं वहाँ का address select करना है या दूस्तो आप जहाँ पर business कर रहे हैं वहाँ का address यहाँ पर आप लोग को select करना है अगर दोस्तों आपके आधार काड में same address है तो यहाँ पर आप लोग को same address को select कर लेना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर गती बीदी परकार को select कर लेना है जो कि दोस्तों select के उपर आप लोग को click करना है यहाँ पर दोस्तों आप लोग को manufacturing को select कर लेना है इसके बाद दूस्तों यहाँ पर आप लोग को गतिवीदी का नाम select करना है मतलब दूस्तों आप जो भी business करना चाहते है business का नाम यहाँ पर आप लोग को select करना है और business में दूस्तों जो भी product आप बिचते हैं, आप लोग को अपना पॉड़क का नाम को इंटर कर देना है, इसके बाद दूस्तों अगर आप EDP टेरिंग किये हैं, तो यहाँपर आप लोग को अचुका है, मतलब दूस्तों आप का पुण्जी कितना है, जो भी बिजनेस को इस्टार्ट करना जाते हूं उसके लिए पुझी चाहिए आपना तो आपना पुझी कितना है यहाँ पर आप लोग को पुझी को इंटर करना है यहाँ पर दूस्तो आप के बिजनेस में कितना इंपुलाई काम करेगा यहाँ पर आप लोग को इंटर करना है इसके बाद दूस्तो यहाँ पर आप लोग द डीटेल्स को इंटर करना है, यहाँ पर अपना बैंक का नाम सिलेट करना है, यहाँ पर दूस्तो आप लोग को पूरा डीटेल्स को फिलाप कर लेना है, यहाँ पर दूस्तो दूसरा बैंक भी दे सकते हैं, अगर दूसरा बैंक देना चाते हैं, यहाँ पर दूस्तो आप लो application डाटा अपलोग को save application डाटा के उपर किलिक करना है इसके बाद दूस्तों आप लोग का document page आ जाएगा upload document का जिसमें अपना pen card, आधर card और एक selfie आप लोग को upload कर दिना है इसके बाद दूस्तों आपका loan apply हो जाएगा और दूस्तों आपको 24-48 गंडे के अंदर आपका bank account में पेशा receive हो चुका है जो कि दूस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरा bank account में पेशा receive हो चुका है पूरे एक लाग का जो कि दूस्तों मैंने इसी website से दूस्तों loan apply किया था मुझे एक लाग का loan मील चुका है जो दूस्तों कुछ इस परकाल से आप भी यहाँ से loan apply कर सकते हैं आप लोग को 100% loan मील जागा तो दूस्तों मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आप सभी लोग को पसंद है